Hello friends, welcome back to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं CBSE cancellation board exam पर। जी हाँ फ्रेंड्स, CBSE 12th board exam होगा या फिर नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग ऑफिशियली बात करने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, cbseboard member ने जो भी बात किया है CBSE 12th exam को लेके, वो मैं आपको ऑफिशियली नोटिस अपडेट देने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट अपडेट नीट बोर्ड और जेईई से रिलेटेड आपको मिलती रहे। तो friends, CBSE cancellation board exam पर क्या-क्या बात हुई है, cbseboard के लेकर जो भी ये बातें हुई है, एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, वो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आप सभी को बोला था कि आप कोई भी न्यूज़ को नहीं देखोगे, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर फेक न्यूज़ क्रिएट करके CBSE cancellation का बात कर रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, उन सभी का कहना है कि board exam cancel हो जाएगा, केस कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इससे भी ज़्यादा कि स्टूडेंट तक प्रेशर पर डाल रहे हैं कि अनऑफिशियली न्यूज़ देकर। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको मैंने पहले भी बताया था कि यूट्यूबर्स, ऐसे काफ़ी यूट्यूबर्स हैं जो फेक न्यूज़ आपको बता रहे हैं अनऑफिशियली, टेक्निकली ऐसे बात को यूज़ करके। जी हाँ फ्रेंड्स, अभी तक cbse ने कोई भी ऑफिशियली न्यूज़ आउट नहीं किया है, अपडेट नहीं दिया है कि जो भी 12th board exam है उसको कंडक्ट कराना है आगे कि नहीं, क्योंकि फ़िलहाल अभी जो मई में आपका 12th board होने वाला था उसको कोरोना जो अभी काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है उसको देखते हुए आपके 12th board को पोस्टपोन किया है, ना कि कैंसिल किया गया है। तो ऐसे में काफ़ी यूट्यूबर्स आप इसी बात का फ़ायदा उठा के आपको फेक न्यूज़ दे रहे हैं कि, अ, सुप्रीम कोर्ट में केस दर्ज हो रही है, अ, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हैशटैग कैंसिल बोर्ड एग्ज़ाम का ट्रेंड लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये सब फेक न्यूज़ है। तो जितना हो सके आप official news देखिए, क्या अपडेट मिल रहा है बोर्ड को लेके, क्योंकि बाकी यूट्यूबर्स को ये नहीं पता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो हैं काफ़ी प्रेशर और थोड़ा टेंशन में है, जिसके वजह से जो उनका एग्ज़ाम है वो प्रिपरेशन नहीं चल रहा है। तो कोविड की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो स्टडी है वो ब्रेक हो चुका है, ऑनलाइन स्टडी सही से नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में आपको अवेयर रहना चाहिए फेक न्यूज़ से। ये देखते हैं कि आगे cbseboard ने ये 12th board को लेके क्या डिसीजन लिया। तो आपको मैं बताती हूँ, प्लीज़ फेक न्यूज़ से अवेयर रहिए, official news पर जाइए, क्योंकि फेक न्यूज़ आपके माइंड और कैरियर्स को डिफेक्ट करेगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे cbseboard को लेकर और कैंसिलेशन को लेकर, और हम यहाँ पर यह भी बात करेंगे कि आखिर cbseboard member ने बोर्ड को लेकर क्या बात कही है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं जो भी बताऊंगी सभी official news है।
आप चाहे official news भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि बाकी यूट्यूबर की तरह फेक न्यूज़ नहीं बताऊंगी। मुझे पता है अभी आपके साथ क्या सिचुएशन है। आज हम cbse cancellation और कुछ एडवाइस मेरे तरफ से बोर्ड को लेकर। सबसे पहले बात करेंगे cbse ने क्या बोला है। जी हाँ फ्रेंड्स, cbse ने 12th board को लेकर आके क्या बोला है। cbse ने बोला है हम लोग अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर रहे हैं। तैयारी क्या हो रही है? अगर जिन स्टेट में सेंटर कम है और स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं तो सेंटर को बढ़ा दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता होगा, अरविंद केजरीवाल ने अनाउंस किया था कि दिल्ली में पाँच से पाँच से सात लाख बच्चे बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं। तो ऐसे में दिल्ली में कम सेंटर हैं, तो जिसके वजह से सेंटर को बढ़ा दिया जाएगा ताकि ज़्यादा क्राउड ना हो। सेकेंड, जितने भी टीचर और कर्मचारी होंगे एग्ज़ाम में शामिल होंगे, उन सभी टीचर और कर्मचारी को वैक्सीनेशन लगवाना अनिवार्य है। तो फ्रेंड्स, रिस्की तो है बोर्ड एग्ज़ाम को कंडक्ट कराना, लेकिन कोविड नाइन्टीन का सारे रूल को फॉलो करना होगा। अगर एग्ज़ाम को ऑफलाइन कंडक्ट कराती है तब तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है, यह साल यानी 2021 में जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो बोर्ड्स एग्ज़ाम देने वाले हैं या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम फिल किए हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि पहला रीज़न है कोरोना, सेकेंड है सिलेबस चेंज हो रहा है और इधर उधर सिलेबस को कराया जा रहा है और पोस्टपोन बार बार होते जा रहा है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स के बीच में बार बार प्रेशर बढ़ रहा है, क्योंकि एक ही चीज़ को मोर टाइम स्टडी करना स्टडी करना और एग्ज़ाम का बार बार पोस्टपोन होना काफ़ी ज़्यादा प्रेशर हो रहा है स्टूडेंट के ऊपर। क्योंकि फ्रेंड्स, मैं भी जानती हूँ कि किसी भी चीज़ को बार बार एक ही चीज़ को अगर करते रहना बिल्कुल भी सही नहीं है। तो सारी बातें जो है cbse ने बोली है, सेंटर को बढ़ाया जाएगा, प्रोटोकॉल का पालन होगा, वैक्सीनेशन कराया जाएगा। इम्पोर्टेंट cbse ने ये भी बोला है कि पेरेंट्स अपने बच्चों की स्टडी पर ध्यान दें। ये सारी बातें cbse board ने मीटिंग के दौरान कैंसिलेशन की बातें जब हो रही थी तब ये सब बातें उन्होंने कही थी। तो फ्रेंड्स, ये सब बातें ऑफिशियली, ऑफिशियली न्यूज़ हैं जो कि cbse 12th board को जो कैंसिलेशन का जो मीटिंग हो रहा था उस समय ये सब बातें ये हो रही थी, क्योंकि आप सभी को पता है कोरोना काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन क्रिटिकल हो चुका है, तो ऐसे में एग्ज़ाम को कंडक्ट कराना बहुत ही मुश्किल है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको मैं याद दिला दूं कि पिछले साल 2020 में जितने भी 12th students थे उन सभी का एग्ज़ाम कोई कोई स्ट्रीम का एग्ज़ाम नहीं हुआ था। आपको याद होगा तो पिछले साल भी कोरोना की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो एग्ज़ाम था वो कैंसिल हो चुका था। साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट का एग्ज़ाम हो चुका था, लेकिन कॉमर्स स्ट्रीम के जो स्टूडेंट थे उनका कुछ सब्जेक्ट एग्ज़ाम हो चुका था, लेकिन कोई सब्जेक्ट कैंसिल हो गया था ड्यू टू कोरोना वायरस। जी हाँ फ्रेंड्स, कोरोना वायरस काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल हो चुका था, जिसके तहत एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया था। तो फ्रेंड्स, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ये भी बोल रहे हैं कि पूरे साल ऑनलाइन स्टडी किए, कोई भी बुक्स अवेलेबल नहीं था, कोई भी टेस्ट सीरीज़ वैसे ज्वाइन किए नहीं थे। ऐसे में जितना भी उन्होंने प्रिपरेशन किया था बस ऑनलाइन के थ्रू, ऑनलाइन भी स्टडी सही से नहीं हुआ था क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस फर्स्ट टाइम और कोई भी बुक प्रीफर ना होने की वजह से स्टूडेंट का जो प्रिपरेशन है वो बिल्कुल सही नहीं है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स अपने बोर्ड्स को लेके, अपने करियर को लेके काफ़ी ज़्यादा चिंतित हैं। तो ऐसे में अगर बोर्ड एग्ज़ाम आपका अगर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल होता है कोरोना का, तो फ्रेंड्स बोर्ड एग्ज़ाम को कैंसिल कराया भी जा सकता है अगर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल होता है तो। लेकिन ये भी एग्ज़ाम आपका जो है वो कैंसिल नहीं होगा। अगर एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा 12th board को तो आपका ऑनलाइन होगा। तो फ्रेंड्स, अगर ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है तो इसका मतलब ये नहीं ऑनलाइन जो पेपर होगा वो आपका ईजी होगा। बिल्कुल ईजी नहीं होने वाला है, क्योंकि जो क्वेश्चन आपको मिलेगा वो काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन रहेगा। इतना ट्रिकी कि आप बुक ओपन करके भी आप नहीं देख सकते हैं, बुक ओपन करके भी आप उसको खोज नहीं सकते, इतना ट्रिकी क्वेश्चन रहेगा। क्योंकि बोर्ड इतना बेवकूफ़ तो नहीं होगा कि ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहा है, क्वेश्चन आपको ईजी दे। जो क्योंकि आपको भी पता है कि जो ऑफलाइन पेपर है, मैंने भी 12th board exam दिया है, जो ऑफलाइन पेपर है तो वो ईजी होते हैं। अगर जब आप ऑनलाइन एग्ज़ाम देते हैं ना तो वो ऑनलाइन पेपर आपका थोड़ा ट्रिकी रहता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी स्टूडेंट्स से मैं यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर एग्ज़ाम कैंसिल होता है तो आप उसका वेट ना कीजिए, क्योंकि आपके पास जो भी टाइम है आप प्रिपरेशन कीजिए। I know काफ़ी सिचुएशन क्रिटिकल है, लेकिन ये सब हम लोग के बस में नहीं है, क्योंकि आपका काम है स्टडी करना। क्योंकि अगर एग्ज़ाम ऑनलाइन होता है तब भी आपको एग्ज़ाम देना ही है, क्योंकि ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ तो फ्रेंड्स काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन रहेगा। और आप 12th में हैं, अगर आप 12th में हैं और अभी आप स्टडी स्टॉप करते हैं तो जो ग्रेजुएशन में आप एडमिशन लेते हैं तो भी आपको दिक्कत होगा, क्योंकि अभी आपका स्टडी जो है वो ब्रेक हो चुका है। और सेकेंड थिंग, अगर आपको नीट और जेई का एग्ज़ाम देना है तो प्लीज़ अपना जो स्टडी है वो उसको कंटिन्यू रखिए, क्योंकि नीट और जेई एग्ज़ाम को कभी कैंसिल नहीं कराया जाता है, क्योंकि वो एग्ज़ाम आपका होना ही होना है। क्योंकि आपको याद ना हो तो 2020 में जो एग्ज़ाम हुआ था नीट का वो सितंबर में हुआ था। जी हाँ फ्रेंड्स, सितंबर में हुआ था, क्योंकि कोरोना की वजह से उसको भी कैंसिल कर सॉरी पोस्टपोन किया गया था। क्योंकि जब सिचुएशन थोड़ा नॉर्मल हुआ then protocol का पालन करते हुए एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया गया था।
तो फ्रेंड्स, आपको मैं यही रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ फेक न्यूज़ से अवेयर रहिए। आपको मैंने बार बार अपने वीडियो में बोला भी है, अगर आपको अपडेट जानना ही है तो आप ऑफिशियली वेबसाइट चेक कीजिए। आजकल के जनरेशन जो यूथ के हैं वो न्यूज़पेपर कभी रीड करते ही नहीं हैं। न्यूज़पेपर रीड कीजिए, अगर आपको ऑफिशियली नोटिस जाना है तो न्यूज़पेपर रीड कीजिए, उससे आपको हर एक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स न्यूज़पेपर बिल्कुल रीड नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनको यूट्यूब पे उतरना पड़ता है। और यूट्यूब में काफ़ी सारे फेक न्यूज़ दिए रहते हैं, जिसके कारण आपको गलत इम्पैक्ट पड़ता है और आप गलत न्यूज़ को रीड करते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसा सिचुएशन है, आप काफ़ी प्रेशर में एग्ज़ाम को लेके, कोरोना को लेके, अपने फैमिली को लेके, अपना करियर को लेके। तो फ्रेंड्स, ऐसे में आप जितना हो सके अपने आप को फेव सेफ रखिए, ये सब फेक न्यूज़ से अवेयर रहिए अपने आप को। तो फ्रेंड्स, जैसा भी हो सिचुएशन, अगर एग्ज़ाम होता है तो ऑनलाइन होगा या फिर कैंसिल किया जाएगा, क्योंकि आपको मैं बता दूं अभी तक ऑफिशियली न्यूज़ नहीं आया है कि एग्ज़ाम को कैंसिल कराया जाएगा। बस बोला गया कि एग्ज़ाम को अभी पोस्टपोन किया जाएगा। अगर सिचुएशन नॉर्मल होता देन एग्ज़ाम आपका कंडक्ट होगा। एंड सेकेंड थिंग फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी डाउट है बोर्ड्स को लेके, नीट को लेके, जेई को लेके या फिर अपनी स्टडी से लेकर कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगी क्या करना है क्या नहीं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, आपको एक शेड्यूल बनाना होगा डेली लाइफ, क्योंकि आपको स्टडी करना ही करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसे फेक न्यूज़ को देखना मत बंद कीजिए। तो फ्रेंड्स, I hope आज का न्यूज़ आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा हो, क्योंकि ये official news है cbsebe board के थ्रू। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपका न्यूज़ आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को सेफ रखिए, स्टे होम एंड स्टडी अच्छे से कीजिएगा।